Hello and welcome to Electricaldose. दोस्तों बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। Guys, MANIT Motilal Nehru National Institute of Technology Allahabad Prayagraj India में जूनियर इंजीनियर की रिक्रूटमेंट आई हुई है। काफ़ी कुछ non tech teaching position, non teaching recruitment आई हुई है, जिसका एडवर्टीजमेंट नंबर है zero two oblique two thousand twenty two twenty three, dated January nineteen two thousand twenty three का ये नोटिफिकेशन है। वीडियो में हम डिटेल में बात करने वाले एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, फॉर्म फीस क्या रहने वाली है, सभी चीज़ों के बारे में हम डिटेल में डिस्कशन करने वाले हैं। लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं या फिर अगर आप विजिटर रेगुलर है लेकिन आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करके रखा हुआ है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ताकि ऐसे ही धमाकेदार update, new recruitment, vacancy update, admit card, answer की रिलेटेड आपको अपडेट सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए दोस्तों, मैं ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, आप सभी लोग का वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। यहाँ पर देखिए, मैं उन्हीं रिक्रूटमेंट के बात बारे में बात करूँगा जो टेक्निकल हो, ताकि आपका टाइम भी बच सके। देखिए दोस्तों, यहाँ पर हम सबसे पहले बात करेंगे टेक्निकल असिस्टेंट की, जहाँ पर डिप्लोमा वालों की वैकेंसी होती है और बीएससी वालों की। तो यहाँ पर देखिए जो वैकेंसी है दोस्तों, उसमें आप देख सकते हैं E M D, biotech, C H E D, C E D, E E D. तो ये अगर जो भी ब्रांचेस अगर आपकी डिप्लोमा से मैच खाती है तो उनकी जो बेसिकली सारी वैकेंसी है बीएससी वालों की। लेकिन जूनियर इंजीनियर की जो वैकेंसी है टोटल सिविल की तीन वैकेंसी, इलेक्ट्रिकल वालों के लिए तीन वैकेंसी है, जिसमें सिविल की तीन वैकेंसी में से देखिए आप देख सकते हैं यूआर की दो है और एसटी की एससी एससी की एक वैकेंसी है। जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल की टोटल दो वैकेंसी में दोस्तों एक यूआर की है और एक ओबीसी की है। तो ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटीज है जूनियर इंजीनियर में। देखिए जूनियर इंजीनियर की वैकेंसी के लिए दोस्तों डिप्लोमा और बी बीटेक अगर आपने रखा करके रखा हुआ रिलेवेंट ब्रांचेस से तो आप एलिजिबल हैं। और बाकी जो देखिए और सारी वैकेंसियाँ उसके बारे में हम बात बात कर लेंगे। आप सभी लोग देख सकते हैं सीनियर टेक्नीशियन और टेक्नीशियन, इन सब की वैकेंसियाँ हैं। देखिए सीनियर टेक्नीशियन और टेक्नीशियन में यहाँ पर भी दोस्तों आप देख सकते हैं इलेक्ट्रिकल वालों के लिए इलेक्ट्रिकल मेंटेनेंस में दो वैकेंसी, सिविल मेंटेनेंस में दो वैकेंसी, तो आईटीआई और डिप्लोमा वाले दोनों एलिजिबल हैं। टोटल 103 वैकेंसी आप यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए अब मैंने नंबर ऑफ वैकेंसीज के बारे में बात कर ली है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को आपको अप्लाई करने का लिंक मिल जाएगा, वो सब चीज़ें आप देख लीजिएगा। आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल। लास्ट डेट अप्लाई करने की पंद्रह फरवरी शाम को साढ़े पाँच बजे की है। एप्लीकेशन फीस की बात कर लेते हैं तो जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए पाँच सौ रुपये एप्लीकेशन फीस है। एससी, एसटी और पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के लिए कोई भी यहाँ पर फॉर्म फीस नहीं रखी गई। एग्जामिनेशन सेंटर की अगर बात कर लेते हैं तो देखिए screening test, written test, test shall be conducted only at MNIT Allahabad और as decided by the institute on date specified. तो MNIT Allahabad में ही बेसिकली आप मान के चलिए आपका examination centre, trade centre, skill test जो भी होने वाला है वो MNIT Allahabad में ही होने वाला है। सिलेक्शन प्रोसेस की अगर हम बात कर लेते हैं दोस्तों, पहले आपका एक स्क्रीनिंग टेस्ट होगा, स्किल टेस्ट होगा, इसके बाद आपका जो कि सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर होगा, इसके बाद आपका एक रिटन एग्जामिनेशन टेस्ट होगा। बीस जनवरी से इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुका है। पंद्रह फरवरी को शाम को साढ़े पाँच बजे तक आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। ये देख सकते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में दिया हुआ है, ठीक है। और बाकी अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन हो तो आप help N T S two thousand twenty three at the rate M N I T dot A C dot in पर मेल कर सकते हैं। कोई भी आपको प्रॉब्लम हो तो आप वहाँ पे पूछ सकते हैं मेल करके। ये सारे एनेक्सर दिए हुए हैं, एक चीज़ मैं यहाँ पर मिस कर दिया हूँ, एज लिमिट। तो चलिए एज लिमिट के बारे में बात कर लेता हूँ। टेक्निकल असिस्टेंट की जो वैकेंसी दोस्तों एज लिमिट मैक्सिमम तीस साल है। एज रिलैक्सेशन ओबीसी को तीन साल का, एस को पाँच साल का मिलेगा। बयालीस सौ ग्रेड पे की नौकरी है ये। गाइस अगर जूनियर इंजीनियर की बात कर ले तो यहाँ पर मैक्सिमम लिमिट तीस साल रखी गई है, ओबीसी को तीन साल का एज रिलैक्सेशन, एससी को पाँच साल का। यहाँ पर भी बयालीस सौ ग्रेड पे की नौकरी, पैंतीस हज़ार चार सौ आपका बेसिक होने वाला है। सीनियर टेक्नीशियन की बात कर लेते हैं तो maximum age limit thirty three years दी गई। यहाँ पर आप देख सकते हैं आईटीआई होना चाहिए, आईटीआई अगर आपके पास है तो यहाँ पर तो दो ईयर का आईटीआई होना चाहिए, या फिर आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए रिलेवेंट ब्रांचेज में। डिजायरेबल है, बैचलर डिग्री वाले भी इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। ये चीज़ हमने हो गई सीनियर टेक्नीशियन की पोस्ट पर। टेक्नीशियन की पोस्ट पर दोस्तों आप देख सकते हैं मैक्सिमम सत्ताईस साल एज लिमिट है, ओबीसी को तीन साल का, एससी को पाँच साल का एज यहाँ पर भी दोस्तों डिप्लोमा भी रिक्वायर्ड है और आईटीआई भी अगर आपने आईटीआई करके रखा हो तो भी आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों टोटल हमने जितनी भी चीज़ें थी मैंने आपको बता दी। और यहाँ पर देखिए अब जो पोस्ट वाइज आपको प्रॉब्लम थी उसकी मैं कंफ्यूजन क्लियर कर देता हूँ। पर जो टेक्निकल असिस्टेंट की वैकेंसी थी दोस्तों, देखिए टेक्नीशियन में अगर आपके पास अप्लाइड एएमडी लिखा हुआ, अप्लाइड मैकेनिक्स, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आईटीआई की इतनी सारी ब्रांचेस अप्लाइड एएमडी के लिए एलिजिबल है। और डिप्लोमा की ये ब्रांचेस देखिए, डिप्लोमा की भी काफ़ी ब्रांचेस है, सिविल इंजीनियरिंग, मैकेनिकल वाले, इलेक्ट्रिकल वाले, इलेक्ट्रिकल एंड इंस्ट्रूमेंटेशन वाले, मेट्रोलॉजी वाले, सभी लोग एलिजिबल हैं। इस चीज़ को आप ध्यान में रखिएगा। देखिए केमिकल इंजीनियरिंग के लिए उन्होंने सी एच ई डी यूज किया है, ठीक है, आप देख सकते हैं सिविल इंजीनियरिंग के सी ई डी यूज किया है, जहाँ पर सी ई डी लिखा लिखा हुआ वहाँ समझ लीजिएगा आप सिविल इंजीनियरिंग वाले एलिजिबल है। और कंप्यूटर एंड साइंस इंजीनियरिंग वाले सी एस ई डी लिखा हुआ है, इस चीज़ को ध्यान रखिए। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन वाले के लिखा है ई सी ई डी लिखा हुआ है, तो ये शॉर्ट फॉर्म देखिए लिखा हुआ है। और इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के लिए ई ई डी लिखा हुआ है, मतलब टेक्निकल असिस्टेंट की जो वैकेंसी है, जहाँ पर एक दो वैकेंसी है बी एस सी और केमिस्ट्री वालों के लिए, वहाँ पर भी डिप्लोमा वाले एलिजिबल हैं। आप अपनी ब्रांच देख लीजिएगा कि हाँ एम ई डी लिखा हुआ है तो मैकेनिकल इंजीनियरिंग, तो ये काफ़ी अच्छी वैकेंसी है। देखिए दोस्तों मैं हमेशा कहता हूँ कि वीडियो के लास्ट तक जरूर देखिए, क्योंकि बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें होती है जो पीडीएफ के लास्ट में मेंशन होती है। यहाँ पर उन्होंने एनेक्सर वगैरह में वीडियो के लास्ट में मेंशन किया तो लास्ट में ही सब कुछ दिखा। तो होपफुली दोस्तों आप सभी लोग के लिए इन्फॉर्मेशन उपयोगी साबित हुई होगी। वीडियो पसंद आने पर अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। Thanks watching this video, see you next time.